मुग़ल काल की सुंदर कारीगरी यहाँ पर दिखाई देती है। बहुत ही सुंदर एक गेट देख रहे हैं, ये सात गेट बने हुए हैं। इनमें से लास्ट वाला गेट छोटा दिखाई देता है, जबकि ये सभी एक जैसी ऊंचाई के गेट हैं। देखने पर भ्रमित होते हैं। दोस्तों नमस्कार, टी एस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम फतेहपुर सीकरी जिला आगरा पहुंच रहे हैं और यहां पर अभी हम आपको दिखा रहे हैं बुलंद दरवाज़ा, जिसकी ऊंचाई लगभग चौवन मीटर और चौड़ाई लगभग छत्तीस मीटर है। ये जो गेट देख रहे हैं इस पर लगे हुए हैं घोड़े की नाल, जो सलीम के लिए दुआएं मांगी गई थी लोगों के द्वारा। और ये बुलंद दरवाजे का खूबसूरत मंडप, इसकी सुंदर नक्काशी देखते ही बनती है। मुग़ल काल की सुंदर कारीगरी यहाँ पर दिखाई देती है। और ये बुलंद दरवाजे के बाहर जो जगह आप देख रहे हैं, यहाँ पर गरीब यतीम लोगों के लिए लंगर चलाया जाता था अकबर के द्वारा। और ये जो बुलंद दरवाजे में लगी हुई उस समय की सुंदर खूबसूरत टाइल्स, कहते हैं कि अकबर के द्वारा दक्षिण भारत विजय पर इस बुलंद दरवाजे का निर्माण कराया गया था। इसको बनाने में लगभग पाँच वर्ष का समय लगा था। और इसके अंदर खूबसूरत सी जो दरगाह आप देख रहे हैं, शेख सलीम चिश्ती की दरगाह है। और यहाँ पर ये अकबर पढ़े लिखे नहीं थे, तो उन्होंने गरीब और उन लोगों के लिए, उनके बच्चों के लिए यहाँ पर एक मदरसा बनाया गया था। इसमें लगभग बयासी कमरे हैं, जहाँ पर उस समय पर बच्चे पढ़ाई किया करते थे। और ये सामने सलीम चिश्ती की दरगाह, यहीं से अकबर को पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। कहते हैं कि लोग यहाँ पर जो आकर मन्नत मांगते हैं तो वो पूरी हो जाती है। और ये सामने जो देख रहे हैं आप जामा मस्जिद, देखिए कितनी खूबसूरत कारीगरी उस समय की यहाँ पर अकबर नमाज पढ़ा करते थे। और ये जो मस्जिद है इसकी कारीगरी बहुत ही सुंदर। ये गेट देख रहे हैं, ये सात गेट बने हुए हैं। इनमें से लास्ट वाला गेट छोटा दिखाई देता है, जबकि ये सभी एक जैसी ऊंचाई के गेट हैं।
देखने पर भ्रमित होते हैं। और देखिए यहाँ की मैं नक्काशी अभी आपको दिखाता हूँ, कितने कमाल की नक्काशी इस मस्जिद की। यहाँ पर ये देख रहे हैं आप, ये सभी धर्मों को मिला करके यहाँ पर इसमें नक्काशी की गई है। सभी धर्मों के जो चिन्ह आपको दिखाई दे रहे हैं। ये सुंदर सा इसका मंडप यहाँ पर और बहुत ही सुंदर टाइल्स उस समय की। चलिए अब हम अंदर की तरफ पहुँचते हैं। ये अंदर से बुलंद दरवाजे का दृश्य। अकबर यहाँ पर पंद्रह वर्षों तक शासन किया था। उनकी पुत्र प्राप्ति के बाद उन्होंने यहीं पर अपनी राजधानी बनाई थी। तो उसका वीडियो मैं पार्ट टू में आपको दिखाऊंगा पूरा। यहाँ पर ये केवल बुलंद दरवाज़ा और अंदर शेख चिश्ती की दरगाह और यहाँ पर अकबर के द्वारा बनाए गए विभिन्न कमरे हैं, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। और देखिए यहाँ पर ये शेख सलीम चिश्ती की खूबसूरत संगमरमर की दरगाह है। लोग यहाँ पर दूर दूर से आते हैं और अपनी मन्नत पूरी होने पर यहाँ पर आते हैं, मन्नत पूरी होती है उनकी। और यहाँ पर जो बने हुए हैं बगल में, इनके परिवार के लोगों की मज़ार बनी हुई हैं। बहुत ही सुंदर कारीगरी। ये देखिए कितनी खूबसूरत ये शेख सलीम चिश्ती के भतीजे की दरगाह यहाँ पर बनी हुई है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, share करें और कमेंट करें। और मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करें, जिससे कि आपको ऐसी ही जानकारी भरी वीडियो मिलती रहें। और यहाँ से जो आप देख रहे हैं, ये जो महल था अकबर का, उसकी तरफ ही रास्ता जाता है। और अभी मैं आपको बाहर से निकल के दिखाता हूँ। यहीं पर पास में ही अकबर की जेल हुआ करती थी। ये देखिए यहाँ पर ये अकबर की जेल, ये नीचे की साइड में जो आप जाली देख रहे हैं। और यहाँ से दूर दूर तक सुंदर fatehpur sikri गांव का नज़ारा। Thank you दोस्तों, अभी आपने ये वीडियो देखा fatehpur sikri का। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।